जय हिंद फ्रेंड्स, सभी लोगों को छठ के पावन पर पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और चूंकि हम सारे लोग इस पर्व से सांस्कृतिक रूप से जुड़े हुए हैं, पूर्वांचल, बिहार, ये वो क्षेत्र है जहां पे इस पर्व को बहुत धूमधाम से मनाया जाता है और मतलब बड़ा जबरदस्त त्योहार, बहुत जबरदस्त, इतना सैक्रिफाइस, मतलब दो दिन बिना अन्न जल के रहना, साधना करना, हमारी माताएं, हमारी बहनें, वो बहुत ही अजीब सी चीज है इस कल्चर की, बड़ा ही अनोखा। और वो साधना का रूप, हर आदमी का आके स्त्री का देवी के रूप में चरण स्पर्श करना, आशीर्वाद लेना, प्रसाद लेना, कोई कोई किसी तरह का कोई विभेद नहीं, कोई वर्गीकरण नहीं। तो आप सभी लोगों को छठ के पर्व, पावन पर्व की बहुत बहुत बधाइयां। छठ की छुट्टी भी रहेगी दो दिन। वो ऐसा त्योहार है कि उसमें क्लास वगैरह तो सोचा ही नहीं जा सकता, लिया ही नहीं जा सकता, पॉसिबिलिटी ही नहीं, पूरा घर उसमें इन्वॉल्व रहता है, बच्चों से लेके बुढ़े तक सब इन्वॉल्व रहता है उसमें। फिर भी मैंने सोचा कि आज शाम को एक घंटे की क्लास आप सबके साथ ली जाए। तो फ्यूडलिज्म तो हमें पढ़ना ही पढ़ना है, गुप्ता फ्यूडलिज्म मैंने समझा ही दिया, और अब फ्यूडलिज्म से प्रभावित हो जाएगी economy, polity, society, culture, religion, सब फ्यूडलिज्म से प्रभावित हो जाएगा, वो तो हमें पढ़ना है। लेकिन इससे पहले कि हम थोड़ा सा कोर्स पे जाएं, आज का ये जो शो है वो इन पांच लोगों को डेडिकेटेड है। छठा तो मैं बोल ही रहा हूं, पांच लोगों को। बड़ा अच्छा समय था, World Cup का मैच चल रहा है और भारतीय पूरी टीम को सहृदय से बधाइयां। हर आदमी बेहतरीन खेल रहा है, किसी को यह कहना कि ये बहुत अच्छा खेल रहा है वो अच्छा नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हर आदमी अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा है। तो भारत के जो कप्तान हैं रोहित शर्मा जी और उनकी पूरी टीम को मैं एक बात अपनी तरफ से कहना चाहता हूं। आप फाइनल खेलने जा रहे हैं, भगवान आपका अपना आशीर्वाद आपके ऊपर बनाए रखे, लेकिन एक फॉर्मूला मैं आपको बता रहा हूं, आप सुनिए उसको। जितने लोग फल की चिंता करते हैं वो फंस जाते हैं। इस दुनिया में 98% अचीवमेंट के लिए रोते हैं, उसकी सिर्फ एक वजह है, वो फल की चिंता करते हैं। और जब आप फल की चिंता करते हैं आप पैनिक होते हैं। या तो आप बहुत खुश होते हैं कि जीत गए जीत गए, सारी दुनिया वो ताली बजा रही है और सब पूरा एकदम रेड कारपेट पूरे भारत में बिछ गया, और या आप पैनिक होते हैं कि हार गए, सब गाली दे रहे हैं, यहां से गाली दे रहे हैं, वहां से गाली दे रहे हैं। तो फल की चिंता जो है वो डिस्ट्रैक्शन का बहुत बड़ा कारण होता है। हिंदुस्तान के एक खिलाड़ी हैं शिवपाल यादव जी, तो बेचारा गोवा जा रहे थे, नेशनल टीम की परफॉर्मेंस थी, उन्होंने हमसे कहा कि सर बड़ा अजीब सा माहौल है, कुछ सोच नहीं पा रहा हूं। मैंने कहा यार एक फॉर्मूला मैंने अपने जीवन में सीखा, मैं बता रहा हूं, फल की चिंता मत करो, है ही नहीं तुम्हारे हाथ में। 98% लोग इस जीवन में सिर्फ इसलिए परेशान हैं जो चीज उनके हाथ में नहीं है। जैसे खाना तुम्हारे हाथ में है, आम खा लो, सेब खा लो, केला खा लो, चावल खा लो, आलू खा लो, चाहे जो खा लो, वो तुम्हारे हाथ में है। लेकिन कब्ज हो गई तो तुम सिर्फ उस चीज पे ध्यान दो जो तुम्हारे हाथ में है, बस। <clears throat> परफॉर्मेंस में <clears throat> मैं बार बार कहता हूं, कुछ चीजें भगवान ने अपने हाथ में रखी, उसे भी तो प्रूव करना होता है कि हम हैं। इसलिए पूरे भारतीय क्रिकेट टीम को <clears throat> बेस्ट ऑफ लक, बहुत बहुत बधाइयां। <clears throat> आप जाएं, आराम से जाएं, आप सब बहुत अच्छा खेल रहे हैं, सब। <coughs> दो लोगों का नाम लेना बहुत जरूरी है। दादा तो खैर एवरग्रीन है, आज भारतीय टीम जो भी है उसमें दादा का बड़ा योगदान है और दादा की अदा बहुत पसंद है। और दादा का जो एक पैर निकाल के और मारना, वो तो खैर कोई भूल ही नहीं सकता। एक बार गलती से हमारी मुलाकात हो गई थी दिल्ली एयरपोर्ट पे। <clears throat> मुझे बड़ा अच्छा लगा उनसे मिलके, हेलो हाय हुई, उन्हें तो खैर याद भी नहीं होगा, लेकिन Dada is the foundation stone of Indian cricket team. All credit for laying down this foundation should go to this man. बहुत हिम्मत दी इस आदमी ने, कैप्टन का काम ही है ये हिम्मत देना। दादा ने हिम्मत दी तो दी। मोहम्मद शमी, जिसपे आज पूरा भारत नाज कर रहा है, यहां तक मुझे सूचना है कि शायद इन्होंने आत्महत्या की भी कोशिश की। बड़ा तनाव रहा व्यक्तिगत जीवन में, उस पर जाने की कोई जरूरत नहीं है, सबके है। <clears throat> लेकिन तनाव से बाहर निकलकर परफॉर्म करना, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस। एक अरब पचास करोड़ लोग फैन हो गए इस आदमी के।
जो गाली दे रहे थे <clears throat> क्योंकि उनके ऊपर आरोप बड़ा भयंकर लगा था, और उस आरोप में परफॉर्म करना कि भाई ये अपोजिशन टीम से मिल जाएंगे, पाकिस्तान की टीम की मदद करेंगे, जब आपके ऊपर इल्जाम हो और आप परफॉर्म करें <clears throat> और आप अपने आप को साबित करें, <clears throat> तो मोहम्मद शमी जी को व्यक्तिगत तौर पे बहुत बहुत बधाइयां और शुभकामनाएं आगे के मैच के लिए। और आप एक रोल मॉडल बन गए हैं हर उस युवा के लिए आज जो तनाव से गुजर रहा है। कितने सामान्य परिवार अमरोहा से <clears throat> और सामान्य परिवार से निकलकर इतना बड़ा मुकाम पैदा करना इस बैकग्राउंड में हर युवा के लिए, शायद वो टैगलाइन आपने देखी शमी फाइनल, बहुत बड़ी बात है। हर युवा, हर युवा, आप ऐसे लोगों को धर्म की नजर से मत देखिए, मुसलमान के रूप में देख रहे हैं, हिंदू के रूप में देख रहे हैं, ये सब मत करिए आप। आप भारत के युवा, इस देश के निर्माता मोहम्मद शमी को देखिए, कितनी विषम परिस्थिति, कितनी विषम बैकग्राउंड, और दादा को तो धन्यवाद देना चाहिए कि दादा ने एक कोच जो अपने खिलाड़ी पर भरोसा दिखाता है। भाई शमी बंगाल गए कि हम बंगाल से खेलेंगे, यूपी में तो मौका मिलेगा नहीं, और जब इतना सारा आरोप लगा, दादा ने कहा नहीं हम तो रणजी से नहीं निकालेंगे। एक कोच को पता होता है कि मेरा स्टूडेंट कैसा है, और दादा ने पूरा सपोर्ट दिया। क्या क्या मिसाल है, ये भारतीयता की मिसाल है, ये इंडियननेस की मिसाल है। मोहम्मद शमी को पर्सनली दादा को शायद थैंक यू कहना ही चाहिए, कहा ही होगा उन्होंने। विराट कोहली जी बोले शाकाहार ने मेरा जीवन बदल दिया, बड़ा प्यारा पॉइंट कहा इन्होंने, शाकाहार। परमानंद महाराज जी से मिले, मैं इसीलिए आपसे कहता हूं संतों से मिलते रहो, उनसे कुछ मांगने मत जाओ, बस सुन लो क्या बोल रहे हैं। एक शब्द, एक शब्द कोई उनका आपका जीवन बदल सकता है। ये देखिए सब ताली बजा रहे हैं। जब बंदा फॉर्म में नहीं होता कितना डिप्रेशन फेस करता है, और बंदे की महानता, परफॉर्म किया, रिकॉर्ड तोड़ा, और सामने एक महान खिलाड़ी और मौजूद है, उसको सम्मान दिया।
योद्धा इसी को कहते हैं। जीवन संघर्ष है और जो हंस के लड़ेगा उसको महान होना ही है। जीवन संघर्ष है, तुम ही निकलोगे बाहर। जो हंस के लड़ेगा, हंस के लड़ना तो है ही है, लड़ना तो है ही है। जो हंस के लड़ेगा। और युवा का मतलब ही है ये कि आप हंस के लड़ रहे हैं। तो मैं इंडियन टीम और उसके कप्तान को यह कहना चाहूंगा कि फल पे कंसंट्रेट मत करिए, परफॉर्मेंस, प्लानिंग, पॉलिसी, इस पे कंसंट्रेट करिए, फल छोड़ दीजिए मालिक के हाथ में, वो देने वाला वो है। एक घटना और घट गई। सुब्रतो सहारा, सहारा श्री, हम जब ट्वेल्थ में थे हमें याद है बहुत अच्छी तरह, और सहारा मॉल और सहारा गंज और सहारा जलवा था, जलवा। जैसे आदमी के बेटे की शादी में हिंदुस्तान की सारी हस्तियां खड़ी हों, इतना बड़ा साम्राज्य, एक शुरुआत, सिंपल सी शुरुआत, और फिर इतना बड़ा साम्राज्य। और उससे बड़ी बात, एक आम आदमी को सेविंग का सिद्धांत, सेविंग बहुत बड़ा लॉ है इकोनॉमी का, इतना बड़ा लॉ है इकोनॉमी का सेविंग का कि अगर कोई सेविंग का सिद्धांत समझ जाए, वो पांच साल के अंदर अगर वो ईडब्ल्यूएस में है मिडिल क्लास में आ जाएगा, और अगले पांच, पांच साल में वो हायर इनकम ग्रुप में आ जाएगा। इतना प्यारा सिद्धांत है। सौ रुपया डेली, तीन हजार रुपया महीना, छत्तीस हजार रुपया साल। अगर रिक्शे वाले को यह सिद्धांत समझ में आ जाए, छत्तीस हजार रुपया साल, दो रिक्शे का मालिक हो जाएगा एक साल के अंदर। छत्तीस हजार रुपया साल, एक साल में दो रिक्शे का मालिक। एक तो वो रिक्शा चला ही रहा है किराए पे, और दो अपने और चलवा रहा, तीन, तो तीन सौ रुपया प्रतिदिन बचाएगा, नौ हजार रुपया महीना।
नौ हजार रुपया महीना। दो महीने का खर्चा अगर वो कर रहा है, दो महीना हम छोड़ दे, सिर्फ दस महीने का ले, तो नब्बे हजार रुपया साल। दूसरे साल दो रिक्शा और एक ऑटो का मालिक सेकेंड हैंड। और अब अगर हजार रुपया महीना बचा ले, तीसरे साल तीस हजार रुपया महीना, तीन लाख साठ हजार। Second hand Maruti Swift, Ola Uber driver. ये सुब्रतो सहारा ने सिखाया सेविंग करना सिखाया। लेकिन कुछ गलतियां हुई। पहले बात तो मैं भावभीनी श्रद्धांजलि देना चाहूंगा सहारा श्री को, इतनी बड़ी अचीवमेंट लिए, इतना लोगों के लिए काम किया, मॉल कल्चर पैदा किया, सेविंग कल्चर पैदा किया, तो उनको एक हृदय से श्रद्धांजलि। बहुत कुछ पैदा किया। कहते हैं सेबी के पास आज भी उनका पच्चीस हजार करोड़ रुपया पड़ा हुआ है। बहुत लोगों ने अपना पैसा लगाया, छोटे सब्जी वाले ने लगाया, आइसक्रीम वाले ने लगाया। तो सरकार से तो मैं अपील करूंगा कि चूंकि उन्होंने खुद ही एक्सेप्ट किया था कि मैं सबके पैसे लौटाऊंगा, तो संभव हो सके तो सबके पैसे लौटाए जाएं। तो जितनी जल्दी कदम उठाया जाएगा उतना अच्छा रहेगा। पांचवा चेहरा Nana Patekar जी का। एक घटना घटी बनारस में, उन्होंने किसी लड़के को एक पीछे से थप्पड़ मार दिया। देखिए, आप ट्रोल करिए, आपका ट्रोल करने का तो हक है, सबका बनता है ट्रोल करना चाहिए, लेकिन पहले किसी आदमी के बारे में जान लीजिए। मैं तो एक्टर एक्ट्रेस बॉलीवुड से बहुत दूर रहता हूं, हालांकि बड़ी कुछ बड़ी बड़ी अच्छी चीज है बॉलीवुड। साहब, हमको फ्यूडलिज्म जब समझ में आया जब मैंने मदर इंडिया मूवी देखी, हमको ट्रेड यूनियन समझ में आया जब मैंने नमक हराम मूवी देखी, रैंचो कॉन्सेप्ट मैंने आपको दिया ही दिया, literature, movie, they all are the mirrors of society. और उसमें एक एक्टर, एक कलाकार, कम से कम उसकी पृष्ठभूमि, बैकग्राउंड तो देखिए। विदर्भ रीजन में बासठ फैमिलियों को इस आदमी ने पंद्रह हजार रुपया दिया विदर्भ रीजन में। और फिर लातूर उस्मानाबाद, मेरा स्टूडेंट मुझको फोन करके बताया, मैं अपनी तरफ से नहीं गया, मेरा स्टूडेंट फोन करके बताया, लातूर उस्मानाबाद मिलाकर एक सौ तेरह फैमिलियों को पैसा पहुंचाया। नाम फाउंडेशन के एक्टिव सदस्य हैं, उसका काम ही है कि किसान अगर ड्राउट अकाल से परेशान है उसकी मदद की जाए। बिहार, फ्लड रिडन बिहार को फाइनेंशियल मदद की, राज कपूर अवार्ड पूरा डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। और बहुत साधारण सा जीवन है।
ठीक है, हो सकता है मैं इस बात को चूंकि फील किया हूं, आप सेमिनार लेने जा रहे हैं, बीस लोग आ गए, मैं तो मना करता हूं भैया सेल्फी ना लो, हाथ जोड़ रहा हूं। कितनी मंच से मैंने मना किया, लेकिन मैं आप सब लोगों से हाथ जोड़ के कह रहा हूं कि जो व्यक्ति इतना साधारण, इतना सिंपल और लोगों की मदद करने वाला, उसको ट्रोल मत, गाली मत दीजिए। खैर बेचारे माफी मांग भी चुके हैं कि भाई हमें, हमसे, हम, हमारे सीन का, फिल्म की सीन का पार्ट था या जो भी था, पर आप ये तो देखिए कि वो आदमी कर क्या रहा है। जिस देश में, जिस क्षेत्र में किसान सुसाइड करते हो, वो आदमी हम उनके लिए मसीहा है। ठीक है, बुजुर्ग हैं, हमारे घर में बुजुर्ग नहीं है, वो हमें नहीं मार देते ऐसे, ए चल हट बाद में आना। कोई उन्होंने ऐसे थोड़ी कि कॉलर पकड़ लिया, तलवार निकाल ली और ऐसा है Nana Patekar को ऐसा नहीं लिखना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, बहुत गलत किया, घमंडी हो गए, कुछ नहीं हुए। जो आदमी दस दस घंटे पंद्रह पंद्रह घंटे काम करता है ना साहब, उसकी मानसिक दशा बहुत अलग होती है। और आप पूछ लीजिए किसी से कि सर एक सेल्फी ले लूं, वो एक सेट ऑफ माइंड में खड़ा है। मैं एक जगह क्लास ले रहा था, मैं मंच पे खड़ा हूं, एक लड़का चढ़ाया, मैं क्लास लेने जा रहा हूं, सेल्फी ले लें। अरे भैया मालिक क्लास तो ले लें। नहीं प्लीज Nana Patekar जी को प्लीज, इतना बढ़िया आदमी। हम मुंबई एयरपोर्ट से आ रहे थे तो हमारी बेटी ने कहा पापा Nana Patekar, अरे शागिर्द में है ना, अपहरण में, कि हमारी गाड़ी चेक करोगे, विधायक की गाड़ी चेक करोगे, परमिशन दिखाओ। एक कलाकार और एक अच्छे इंसान का सम्मान करना सीखिए, बेइज्जत मत करिए, उससे आपको कोई फायदा नहीं। और फिर ध्यान, ध्यान मतलब मन को देखना। फिर मैं कह रहा हूं, क्यों भैया मन को देखना, क्यों देखना मन को? और मन पहले, पहले चरण में खुले आंख से नहीं दिखाई पड़ेगा और बंद आंख से बैठने नहीं देगा। वो जो मैंने सीरीज शुरू की फोर्थ लॉ, उसमें अगला चैप्टर मन ही है।
उसमें अगला चैप्टर मन ही है। तो मन को क्यों देखें? अरे भैया तुम सिनेमा हॉल में बैठोगे तो कहेगा पढ़ लेते तीन घंटा, तुम किसी तरह बैठे रह गए, फिर तीन घंटा बाद निकला, फिर और परेशान कर रहा है, यार पूरा दिन चला गया और फालतू पिक्चर देख। अरे भैया देख ली तो देख ली, अब खत्म करो उसको। जो आदमी आपको इतना परेशान करे, पढ़ने बैठे दस मिनट बाद कह रहा है चाय पी लेते तो थोड़ा मन फ्रेश हो जाता, क्रिकेट खेलने में तो नहीं कहता है। बीस बीस ओवर पच्चीस पच्चीस ओवर खेलते थे हम लोग ग्राउंड में, तब तो नहीं कहता था कि पच्चीस ओवर हो गया है। ना भूख लगती थी ना प्यास लगती थी, इतना मारती थी अम्मा कि दिन में निकले हो नौ बजे और चार बजे आ रहे हो। पहले तो पहचानती नहीं थी, इतना चेहरा काला हो जाता था। भाग भाग भाग, किसका लड़का घर में आ गया, तो पता चला अपना ही है। तब दो तीन फैट और मारा कि खाना सुबह से रखा हुआ है। तो वो जो नशा खेल का है नशा, वही नशा अगर जीवन के उद्देश्य का हो जाए, दिन भर मेहनत करोगे स्ट्रेस होगा, निश्चित तौर पर होगा। ऐसे ही पढ़ लोगे आठ घंटा, आठ घंटा साइकिल चलाना आसान है, आठ घंटा मजदूरी करना आसान है, आठ घंटा बैठकर पढ़ना। इसलिए शरीर के श्रम की कीमत नहीं है। रिक्शा वाला दिन भर में पांच सौ रुपया कमाता है, लेकिन जो आदमी शेयर मार्केट समझता है वो दो घंटे में पांच लाख रुपया कमाता है। शरीर के श्रम की न्यूनतम कीमत है रिक्शा वाला, उसके बाद मन के श्रम की कीमत है, एलन मस्क बना सकता है तुमको, और उसके बाद आत्मा के श्रम की कीमत है बुद्ध, महावीर, दादू, नानक, रैदास। तो चलो छोड़ो बुद्ध महावीर की तो बात छोड़ो, उसकी बाद में चर्चा करेंगे। एलन मस्क तो बन ही सकते हो ना, मन को देखना है। और यह मेरे जीवन का व्यक्तिगत अनुभव है। जब मैंने अंगुलिमाल को पहली बार पढ़ा तो मुझे बहुत हंसी आई कि ये तो मेरा कैरेक्टर है, मुझे भी बुद्ध मिले। बड़ा प्रभु का आशीर्वाद रहा, बड़ी प्रभु की महिमा रही।
तो भैया देखो, कल परसों तो छुट्टी है छठ की, कल वैसे भी सैटरडे संडे है, लेकिन अब चूंकि घर में पूरा छठ का माहौल है और छठ का त्योहार बड़ा धूमधाम से मनाया जाता है और दौरा उठाना पड़ता है सुबह शाम, और बड़ा जबरदस्त माहौल होता है घर में, सोसाइटी में, मोहल्ले में, किससे आशीर्वाद ले लें। तो जितना मतलब छठ एक ऐसा पर्व है कि बाकी सारे त्योहार उसके सामने फीके पड़ जाते हैं। तो इन घटनाओं को आप ऐसे ना जाने दिया करें। मैंने सोचा आज मैं रात में आप सभी से रूबरू होऊंगा कि बड़ी बड़ी घटनाएं घट गई आपके सामने, बड़ी बड़ी घटनाएं, इनको ऐसे मत जाने दीजिए, इनको सेव करिए, इन पे मनन करिए, देखिए क्या रास्ता निकाला इन लोगों ने, फिर उसको फॉलो करिए। सिर्फ पढ़िए मत, फॉलो करिए, जलिए थोड़ा सा, तब आग, तपस्या। जब आप अपने पुराने स्ट्रक्चर को तोड़ोगे ना, पांच बजे जब सुबह नींद खुलेगी और आप कहोगे कि वो उस वक्त जो दर्द होगा, उस दर्द को तोड़ के जब आप खड़े होगे, वही तपस्या है। तपस्या मतलब ये नहीं जंगल में जाके बैठे हैं पेड़ की डाल पे उल्लू पकड़े हुए, वो तपस्या नहीं है। तपस्या ये है कि जब आपका बैठ कर पढ़ रहे हैं और झपकी आ रही, आप खड़े होकर पढ़ने लगे छह घंटा, पूरा पैर में दर्द हो रहा है, लेकिन अब चूंकि दर्द हो रहा है तो कंसंट्रेशन बना हुआ है। तभी तो अमिताभ बच्चन जी कहते हैं दर्द में भी कुछ बात है, दर्द कंसंट्रेशन पैदा करता है। इसीलिए फकीर, सूफी, संत ये जानबूझ के दर्द लेते हैं, खाना छोड़ देंगे। अब जब खाना छोड़ देंगे तो मन कहां भागेगा, भाग ही नहीं सकता। दर्द में भी कुछ बात है, दर्द कंसंट्रेशन पैदा करता है। इसलिए जितनी दुआएं अस्पताल में पढ़ी जाती हैं, जितनी पूजाएं अस्पताल में होती हैं शिद्दत से, उतनी दुनिया में कहीं नहीं होती, क्योंकि दर्द कंसंट्रेशन पैदा करता है। तो जो तुम छह घंटे खड़े रहे और पैर में दर्द होता रहा और तुम पढ़ते रहे, वो तपस्या है। फिर छह महीना तुमने ऐसे किया, अब पढ़ने की आदत पड़ गई। अब जब आदत पड़ गई तो लेट के पढ़ो, बैठ के पढ़ो, पानी में कूद के पढ़ो, समंदर में स्विमिंग करते हुए पढ़ो, आदत ही तो पढ़वानी है। तुमने सोचा तपस्या मतलब जंगल भाग जाए, वो एस्केपिज्म है, वो तपस्या नहीं है। ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव है।
हमें जब लगा कि खुद को बदलना है तो पता लगा कैसे, तो बोले बॉस दर्द तो होगा। वो हमसे ज्यादा बिगड़ैल, हमसे ज्यादा बिगड़ैल इस गैलेक्सी में कोई नहीं रहा होगा। हिंदुस्तान की तो बात ही छोड़ दो। जब मुझे बोलते हैं लोग उल्टा सीधा कमेंट करते हैं, ऐसा करते हैं, तो मैं सोचता हूं सही तो करते हैं यार, गलत तो कुछ कहते नहीं, सही है। इस पूरी गैलेक्सी, ये जो बगल की गैलेक्सी है ना, एंड्रोमीडा, हो सकता वहां भी कोई ना हो। इसीलिए मैं इस देश को महान कहता हूं, क्योंकि शूद्र से ब्राह्मण बनने की विज्ञान है इस देश के पास। यही तो इस देश की महिमा है, यही तो पश्चिम ने पकड़ लिया। ये जब पहुंचे भारत 1498 में डायरेक्ट, जब ये भारत पहुंचे, फिर 16, 17, 18 सेंचुरी और फिर ट्रांसलेशन ऑफ इंडियन स्क्रिप्चर्स, तब इन्होंने कहा अरे भगवान ये क्या फॉर्मूला रखे हैं। तो मकाले ने कहा कि इनको इस पढ़ाई से काट दो, किसी तरह इनको ध्यान से काट दो, योग से काट दो। सूर्य नमस्कार 12 बार जो आदमी कर ले, सिर्फ 12 पर डे, उसको 6 महीने के बाद कोई शारीरिक दिक्कत नहीं होगी। इतनी जबरदस्त चीज है। और 12 करने में क्या जाता है यार, पर तपना तो पड़ेगा दोस्त, तपना तो पड़ेगा, कोई रास्ता है नहीं, कोई चांस ही नहीं है। तुम सब बदलना चाहते हो और तुम सब इस देश के एसेट हो, तुम सब इस देश के एसेट हो। और जिसको भी लगता है कि मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, वो मेरी दो बात मान ले बस, एक तो ध्यान और एक सूर्य नमस्कार। 6 महीना कर लो गुरुजी, अगर 6 महीने बाद तुम्हारी तकदीर नहीं बदली, 6 महीना कर लो, 6 महीना करो ध्यान और सूर्य नमस्कार। डरो मत, घबराने की कोई जरूरत नहीं। ये देखो, ये देखो, ये यार देखो लड़का, एकदम लड़का खड़ा हुआ है ऐसे।
तो एक बार फिर से मैं भारतीय क्रिकेट टीम को बधाई भी दूंगा और शुभकामनाएं भी दूंगा। आराम से खेलिए, आराम से, निरंकुश, फ्री, शुक्रिया कहते हुए। और खेलने जाने से पहले एक फॉर्मूला और बता देता हूं। खेलने जाने से पहले किसी अनजान आदमी के हाथ में सौ रुपया रख दो, किसी को हंसा के जाओ ग्राउंड पे, किसी को खुशी देके ग्राउंड पे जाओ, हारोगे नहीं दोस्त। एक तो फल की चिंता मत करो और किसी को खुशी दे के जाओ, और ये जितना पाए हो सब परमात्मा को समर्पित कर दो। ये मत कहो हमने खेला हमने किया, ना ना, ये सब छोड़ देना। ऐंठन नहीं आनी पाई शरीर में, अगर ऐसी शरीर हुई तो गए, क्योंकि दिया है किसी ने। तो आप सभी लोगों को छठ पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दो दिन अवकाश रहेगा, आप भी छठ मनाइए, हम भी मनाते हैं। मंडे को फिर आपसे मुलाकात होगी रात में नौ बजे। जय हिंद।